हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आपने सवाल पूछा है कि मैंने mifepristone की गोली खा ली है और मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, क्या अब इस प्रेगनेंसी को मैं रख सकती हूँ? या फिर मैंने पूरी किट खा ली है मगर मुझे उसका कोई असर नहीं आया है और अब मेरे घर वाले कह रहे हैं कि इस प्रेगनेंसी को रख लो, तो क्या अगर मैं इस प्रेगनेंसी को रखती हूँ तो मेरे बच्चे पर कोई असर आएगा? इसके अलावा जब मैंने गोली खाई तो मुझे बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, इसलिए मैं अब आगे गोली नहीं खाना चाहती हूँ, क्या मैं इस प्रेगनेंसी को रख सकती हूँ? तो दोस्तों, ये एक मेरे पास पेशेंट आई हैं, इन्होंने किट खाई है और इनका मैं अल्ट्रासाउंड कर रही हूँ। इनकी करीब जब सिक्स वीक्स की प्रेगनेंसी थी तब इन्होंने किट खाई थी और इन्हें हल्की फुल्की स्पॉटिंग हुई थी और उसके बाद इन्हें कुछ भी नहीं हुआ है। और गोली खाने के बाद दस दिन हो गए हैं और इसके बाद ये हमसे चेकअप कराने आई हैं और अब इनका मन बदल गया है कि इनको प्रेगनेंसी रखनी है। तो दोस्तों, मैं इनका अल्ट्रासाउंड कर रही हूँ और अल्ट्रासाउंड में मुझे इनकी प्रेगनेंसी सेवन वीक्स की दिखाई दे रही है और साथ में बच्चे की धड़कन भी है। दोस्तों, यह सेवन वीक्स प्रेगनेंसी पर एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड किया जा रहा है और इसके बाद हम ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी में भी आपको दिखाएंगे, क्योंकि transvaginal sonography trans abdominal sonography से ज़्यादा बेटर तरीके से प्रेगनेंसी को दिखाती है। दोस्तों, अगर आपने mifepristone और mesoprostole खाने के बाद प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करने का मन बनाया है तो इस विषय पर अधिक स्टडीज़ नहीं हुई हैं, लेकिन जो भी स्टडीज़ हुई हैं वह यह बताती हैं कि बच्चे में कंजेनाइटल डिफेक्ट आने के चांस रहते हैं। इसके अलावा पेशेंट को कभी-कभी बीच में ब्लीडिंग हो सकती है, प्रीटर्म लेबर में भी पेशेंट जा सकती है। अतः आप इस दवाई का सोच समझकर सेवन करें और डॉक्टर हमेशा जो है इस दवाई को खाने के बाद आपको प्रेगनेंसी टर्मिनेट करने की ही सलाह देते हैं, क्योंकि डॉक्टर्स को भी नहीं पता है कि बच्चे में डिफेक्ट आएगा कि नहीं आएगा। और ये ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी से पेशेंट का अल्ट्रासाउंड किया जा रहा है, जिसमें ये गोल गोल जो स्ट्रक्चर है वह योक सैक है और नीचे एम्ब्रियो दिखाई दे रहा है, जिसमें आप धड़कन यानी कि बच्चे की कार्डियक एक्टिविटी भी देख सकते हैं एम्ब्रियो में। और ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी से बेबी का जो परिस्थिति होती है वो अच्छी तरह से दिखाई देती है और सेवन वीक्स की प्रेगनेंसी में हम धड़कन को देख पा रहे हैं और प्रेगनेंसी इंट्रायूट्राइन बहुत अच्छी तरह से दिखाई दे रही है।
तो दोस्तों, आप दवाई का सोच समझकर सेवन करिए और इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपके baby में कोई डिफेक्ट आएगा कि नहीं आएगा mifepristone और mesoprostole के खाने के बाद, अगर आप pregnancy continue करते हैं तो। दोस्तों, अगर आपने या फिर आपके जान पहचान वालों ने अगर ये किट खाने के बाद भी अपनी प्रेगनेंसी को कंटिन्यू किया है और उनकी डिलीवरी हो चुकी है तो हमें इस चैनल के कमेंट बॉक्स में डालकर बताइए कि उनका baby कैसा है। दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का धन्यवाद और आप अपने सवाल हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में डालकर पूछ सकते हैं और अगर फ़ीस जमा कराकर हमसे कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट है W W W dot doctor Suman Gupta dot com, उसके थ्रू आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और बात कर सकते हैं। Thank you friends.